सो, कल शाम को जो क्वेश्चन आंसर सेशन हुआ था गुरसमिंदर सर का तो उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिनेश सर ने किया था सभी फाउंडर्स के लिए। और इस प्रकार के मैसेज मेरे पास भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं कि सूरज जी बताइए पेंडिंग फाउंडर्स के रिगार्डिंग डेडलाइन क्या है, कब तक ये डिलीट होने वाला है, कब तक हम आईडी को एक्टिवेट कर सकते हैं। सो इसी टॉपिक के रिगार्डिंग इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। और सबसे मेन टॉपिक ये, सबसे मेन क्वेश्चन ये है लोगों के माइंड में कि अगर यहाँ पे जो फाउंडर्स हैं पेंडिंग वाले, अगर वो एक्टिवेट नहीं कर पाते हैं, सो जैसे हमारा नेक्स्ट पोजीशन यानी कि कस्टमर रीसेलर्स का स्टार्ट होगा, तो उस टाइम पे क्या वो जो पेंडिंग फाउंडर्स हैं क्या वो फाउंडर बन पाएंगे या कस्टमर या रीसेलर ही उनको बनना पड़ेगा। सो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि यहाँ पर एज सर ने कोई भी डेडलाइन या फिर कोई भी टाइम लिमिटेशन नहीं दिया है पेंडिंग फाउंडर को एक्टिवेट करने के लिए। जस्ट उन्होंने इतना बताया है कि जब तक हमारे पास समय है, आप जितने भी पेंडिंग फाउंडर्स हो आप अपना अकाउंट एक्टिवेट कर सकते हो, जब तक हम कोई डेडलाइन या फिर कोई नेक्स्ट इंफॉर्मेशन पेंडिंग फाउंडर्स के बारे में नहीं देते हैं तब तक आप अपने अकाउंट को एक्टिवेट कर सकते हो। सो टॉपिक ये यहाँ पे निकल के आता है कि जैसे ही अभी हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट पोजीशन स्टार्ट होने वाला है, customer, resellers, free users, free guest, ये सारे लोग आने वाले हैं onpassive के अंदर। सो ये हमारा नेक्स्ट पोजीशन है, समझ लीजिए, राइट। सो जैसे ही स्टार्ट होगा, सो उस टाइम पे अगर उसके पहले अगर कोई डेडलाइन या फिर कोई इन्फॉर्मेशन ऐसा दे देते हैं कि भैया आप इस टाइम तक, इस डेट तक अपना अकाउंट एक्टिवेट कर लो, अदरवाइज आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा, तो सिंपल सी बात है कि वहाँ पर कोई उसके बाद कोई फाउंडर नहीं बन पाएगा, राइट, वो डिलीट हो जाएगा हमेशा के लिए। लेकिन अगर उस टाइम पे वो ऐसा भी बोल सकते हैं, ये अभी ऐसा ने बोला नहीं है लेकिन ऐसा बोल सकते हैं या फिर ऐसा भी हो सकता है। इस पॉइंट को गुरसिमिंदर सर ने काफ़ी अच्छे से कवर किया था, काफ़ी अच्छे से उन्होंने क्लियर किया था कि हो सकता है कि ऐसा सर यहाँ पे ये भी बोल दें कि आपका जो अकाउंट है वो डिलीट तो नहीं होगा, लेकिन जैसे हम नेक्स्ट पोजीशन स्टार्ट करते हैं, यानी कि नेक्स्ट डे से जैसे हम नेक्स्ट पोजीशन स्टार्ट करते हैं, कस्टमर लेना, रीसेलर लेना या फिर फ्री यूजर्स जैसे यहाँ पर आना स्टार्ट होते हैं, तो उस टाइम के बाद आप यहाँ पे फाउंडर नहीं बन पाओगे। अगर आप बनना भी चाहोगे सो आप customer as a customer as a reseller आप यहाँ पे आ सकते हो, आपका रजिस्ट्रेशन तो सक्सेसफुल यहाँ पे सेफ रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम सुरक्षित रहेगा, लेकिन आप फाउंडर नहीं बन पाओगे। इस डेट के बाद आप फाउंडर नहीं बन पाओगे। किस दिन? जिस दिन हम न्यू पोजीशन यानी कि कस्टमर, रीसेलर, फ्री यूजर ये सारा ये आना स्टार्ट होता है onpassive के अंदर, उस दिन के आप उस दिन के बाद आप फाउंडर नहीं बन पाओगे, लेकिन कस्टमर या रीसेलर आप बन सकते हो। सो ये बात भी ऐसा बोल सकते हैं। सो ये दो तीन तरीके का प्रोसेस यहाँ पे हो सकता है। और एक बात तो तय है कि जैसे ही onpassive के अंदर कस्टमर आना, रीसेलर आना, फ्री यूज़र आना स्टार्ट होता है, यानी कि नेक्स्ट पोजीशन जैसे ही स्टार्ट होता है, सो कोई भी जो पेंडिंग फाउंडर्स अकाउंट है अगर वो इसके पहले एक्टिवेट नहीं करता है, अगर इसके बाद कुछ वो करना चाहे सो डेफिनेटली वो कस्टमर या रीसेलर ही उसको बनना पड़ेगा, वो फाउंडर तो नहीं बन सकता। जैसे ही न्यू पोजीशन स्टार्ट होता है ONPASSIVE के अंदर, उसके बाद वो फाउंडर तो नहीं बन सकता, ये बात तो 100% क्लियर है। सो इसके पहले ही जो इन्फॉर्मेशन देना होगा वो इन्फॉर्मेशन ऐसा डेफिनेटली देंगे। सो एज सर के रिगार्डिंग अगर बात करें, सो Pending Founder के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है, जस्ट ऐसा नहीं इतना ही बोला है कि भैया जब तक हम कोई डेडलाइन या फिर कोई इंफॉर्मेशन Pending Founder के बारे में नहीं देते तब तक आप अपना अकाउंट एक्टिवेट कर सकते हो। उसके बाद जिस टाइम पे हमें ज़रूरत पड़ेगी, नेक्स्ट पोजीशन हम स्टार्ट करना चाहेंगे या फिर जो भी चीज़ें हैं वो हम रियल टाइम पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देंगे Pending Founders के रिगार्डिंग। I hope मैं अच्छे से इस प्रोसेस को क्लियर कर पाया हूं और जितने भी लोगों के मन में इस प्रकार के सवाल या फिर इस प्रकार के डाउट रहे होंगे वो सारे क्लियर ज़रूर हो गए होंगे। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।